तो मूवी शुरू होती है एक फैमिली को दिखाते हुए जिसमें एक मदर होती है और उसके तीन बेटे होते हैं और साथ ही साथ उनके ग्रेंटपा भी सबसे चोटे बेटे के अच बर्टे होती है जिसका नाम जेट होता है और वो उसके सामने केक लाते हैं लेकिन को इन लोगों ने कैद कर रखा था क्यूंकि जेट की मॉम कह रही थी कि यह हमारी बक्रियां और हमारे आनिमल्स चुराने आया है अब जेट को उसकी पर्टे पर चेंसो गिफ्ट की जाती है यह कैसा जीब सा गिफ्ट हुआ भला वह सारे उस पिचारे आत्मी को काफी लग रहे थे। लिकिन जेट अभी मसूम बच्चा था तो वो चेंस ते उपजा कर भी उसाथमी को नहीं मार पाता और वो चेंस तो चोड़ देता है तो उसकी मॉम कहती है कि तुम्हें क्या हो गया है तो इतना सो काम निकर पा रही हैं क्य मॉर्ट अक्ट मुंकर नहीं गर पर बड़ा सा हैमर ऊटाते हैं। हैमर वह काफी हम वह उसात्मे की करते में मारते हैं जिससे वह बचाइरा अन्य मर जाता है। उसके बद्द हमरेंसे इंडे जाता है प्रेजंट टा traff का वो हमने को देखते हैं और ये कहते ही हो फॉरान जंकल की दरफ भाग जाता है उस कपल में से वाइफ काफी हेरान होती है कि हमारे सामने अच्छानक से कैसी आगया और हेल्प मांग कर ये जंकल में भी भाग गया है वो कहती है कि मुझे जाकर देखना होगा उसका हस्मinned उसे मना करता है कि वहाँ जाना खतरे से खाली नहीं है लेकिन वो पिर भी वहाँ जाती है वूलर की उस बच्चे का पीछा कर रही होती है जो कि खूरान इसे फ़ाम में जला जाता है जहफी लूर की वहाँ पर दाखिल होती है तो देखती है कि वहाँ हर जगा हर दियां पड़ी हुई है और काफी ट्रैप्स लगे हुए हैं जिन ट्रैप्स में से वो पसकर किर जाती है वो काफी इंचर्ट हो चुकी थी और उसके नाग और मुझसे हर चकल से होना रहा था फिर हम देखती हैं कि वो बच्चा अपना मास्क उतारता है और आप यस उनके हिरान रह जाएंगे कि वो बच्चा था कुन जी हाँ वो बच्चा जेट था दरसल उसकी फैमिली ने उसे किसी गैंक्स्टर के पास पेश दिया था जो उसे किलिंग्स करना सिखाता था वो आदमी जिसके पास वो ट्रेनिंग ले रहा था वो उससे कहता है कि इस लड़की पर कार इंचन गिना दो और चिट ऐसा ही करता है इससे वो बिचारी लड़की मर जाती है तब ही वहाँ पर शेरिफ आ जाता है जो कि उन लोगों पर बहुत गुस्ता होता है और कहता है कि जस लड़की को तुम लोगों ने मारा वो मेरी बीटी थी मैं तुम लोगों को नहीं चोड़ूँगा लेकिन ना तो उसके पास कोई वारिंट था और ना है उसके पास कोई ऐसे चीज़ ती जो कि इस बात का पता लगा सकती कि इन ही लोगों ने उसको मारा है क्योंकि इन लोगों ने सारे प्रूफ सारे एविडेंस चुपा दिये थे लेकिन फिर भी वो शेरिफ इतना कंट्रोल रखता था कि वो उस बच्चे को अपने साथ ले जाकर इन्वेस्टिकेशन कर सकता था तो वो जेट को अपने साथ ले जाता है वो शेरिफ काफी अच्छा आद्मी होता है वो जेट को मेंटल हेल्फ स्कूल में डाल देता है तार प्रेस के दिमाग में जितने भी क्रिमिनल थोड़ से हमाँ चली जाए और ये पर लिकर एक अच्छा बच्छा बन जाए फिर शेरिफ चाता है चेट की मौम के बास और उसे कहता है कि तुम्हारी वज़ा से मेरी बेटी मरी मैं तुम्हें तुम्हारा बेटा कभी नहीं लोटाओंगा और ये कहकर वो वहाँ से चला जाता है फिर हम देखते हैं कि 10 साल गुज़र जाते है हमें वही स्कूल दिखाया जाता है जहां पर शेरिफ ने चेट को दाखिल करवाया था वहां पर एक नर्स आई थी जिसका नाम लिज़ी होता है उसका स्कूल में यानि मेंटल हेल्थ स्कूल में पहला दिन था तो वहां का एक आदमी उसे बिताता है कि यहां के सब बच्चों के नाम आते ही जेंच कर दिये गए थे ताकि उन्हें कुछ न याद रहे कि वो क्रिमिनल फैमली से बिलोंग करते है और उनकी पहचान भी नहीं बन जाए अब लिसी को एक आदमी दिखाई देता है जिसका नम पर्ड होता है वो उसके पास शाके बैटती है लेकिन वो उसे कोई लिफ नहीं गराता तभी वहां पर एक ओर लड़का लिसी को बताता है कि चुप ही रहता है और यहां पर हमें अंताजा हो जाता है कि चैट भी बच्वन में खामूश रहा करता था तो हो सकता है कि यह मुटा बच्चा चैट ही हो तभी लिसी वहां पर देखती है कि कुछ बच्चे आप इसमें लड़ाई कर रहे होते हैं लिसी उनको छुडाने जाती है कि उनमें से एक बत्तमीज बच्चा लिसी से ही बत्तमीजी करने लगता है तभी वहां पर हेल्दी बच्चा लिसी को बच्चाने आता है तभी वहां पर सीनियर डॉक्टर भी आ जाता है तो डॉक्टर उसे कहता है कि आप कुछ नहीं जानती ये अपने ही पुराने फैमिली मेंबर को मार चुका है क्यूंकि इसका डॉग उनों नहीं से ले लिया था ये काफी खतरनाक बच्चा है आप इसको अंडरेस्टिमेट मत कीजेगा हम कुछ नहीं सिर्फ इनके तेरपी ही करेंगे जैसी वो डॉक्टर जाता है तो वहाँ पर बट का दोस्त आता है और लिजी से कहता है कि ये लोग चूट बोलते हैं ये तेरपी के नाम पर बच्चों को टॉर्शर करते हैं और आज ही लोग बिलावजाबट को भी टॉर्शर करेंगे आप प्लीज कुछ करें तब ही हम देखते हैं कि उस मेंडल हेल्फ स्कूल में जैट की मॉम आती है वो अब काफिरेच हो चुकी थी और उसके पास कोट की इजासत थी कि वो जैट से चेट से चिप चाही मिल सकती है कि मैडम देखें यहाँ पर जैसे ही बचँं को लाया जाता है उनका नाम चेँज कर दिया जाता है हम किसी जैट को नहीं जानते और इस बात का पता करने के लिए आपको किसी दूसरी कोर्ट से जासत लेना होगी यह हमारा काम नहीं है लेकिन यह senior doctor पर ट्रामा कर रहा था उसे सब पता था बस यह नहीं चाहता था कि यह बच्चे अपनी family से मिलें यह बच्चों को torture करके खुश होता था क्योंकि इससे लगता था कि यह criminal family से हैं और यह कभी नहीं सुदर सकते हैं वो बस इनको torture करना चाहता था अब हम देखते हैं कि बच्च को काफी torture किया चा रहा था और जब चैट की mom यानि बच्च की mom यह देखती है तो उसे काफे घुसा आता है वो एक nurse को मार मार कर उससे उस जगा की keys ले ले लेती है और सब patients को अजाद कर देती है सारे patients बाहर के जिर्फ भागने लगते है और वो senior doctor बच्च की mom को यह निकाल देता है वहां से लेकिन बच्च भी अजाद हो चुका था काफी घुसा आता है उसे काफी दुख होता है वो senior doctor का सर किर्की के साथ मारने लगता है उस किर्की का शीशा टूट कर उस CD doctor के सर में लग जाता है जिससे उसकी बे डेथ हो जाती है अब लीजी भी काफी डर शुकी थी हॉस्पिटल के यह हाला देकर तो वो एक और नर्स के साथ वहां से भाग कर पेस्मेंट में चली जाती है लेकिन तभी वहां पर एक पाख अलाकर दूशी नर्स का कला काट देता है लीजी काफी डर जाती है क्यूंकि वो आदमी अब उसकी दूफ बढ़ा था उसे मारने के लिए के तभी वहां पर बड का वच्छा दूस आ जाता है और लीजी को पच्छा लेता है और फिर वो उस पाखल को मार देता है फिर वो लीजी को अपने साथ बाहर लेता है लेकिन बाहर होता है वही बैट बोई जो बड से लड़ाई कर रहा था और उसके साथ एक और अजीव और गरीब से लड़की होती है जो के पूरे mental health school में सबसे सदा बत्तमीज और चिट चड़ी थी वो उन दोनों को कहत कर लेते हैं अब वो उनको अपनी गाड़ी में बिटा लेते हैं तब ही वो बैड बॉय देखता है कि बड़ भी वहां पर है तो वो उसे भी अपनी गाड़ी में बिटा लेता है अब वो बैड बॉय इन सब से कहता है कि मेरे पिरेंट्स काफरेच है और दोसरे कांट्री में रहते हैं मैं एक तब से उनके पास जाना चाह रहा था तुम लोग चाहो तो बड़ असा जा सकते हो लेकिन खबरतार किसी ने भागने की कोशिश की हैं पुलीस कांफर्म किया अब बड और बड के दोस्त को अपनी फैमिले के बारे में कुछ नहीं पता था वो शुरू से इसी मेंटल हैल्स कूल में रह रह रहे थी उसे ये भी खबर हो चुकी थी के जैट यानि बड पीसी ग्रूप में है वो अपने मेंन पुलीस ओफिसर से कहता है कि तुम्हें जहां पर भी जैट दिखे उसे तुम शूट कर देना और ये बाद जैट की मॉम भी सुन लेती है फिर हम देखते हैं कि वो पांचो बच्चों का ग्रूप उस चका जा रहा होता है लेकिन रास्ते में उने काफी भूख लिखने लगती है तो एक रेस्टरेंट पर रुखते है और वहां पर वो बैट बोई रुसकी दोस्त लोगों से गंच शीन कर उन्हीं से पैसे लेने लगते हैं और वो बैट बोई वहां की वेटरिस को भी मार देता है लिसी मौका देख कि यहां से भागने लगती है लेकिन बैट उसे रोक लेता है कि ना जाओ कहीं भी उतनी ही देरे में वो बैट बोई भी आ जाता है और वहां से एक गाड़ी चुरा कर यह पांच रोक फिर से आगे चलने लगते हैं लेकिन बैट के पेट में कोई कोली शूट कर देता है रास्ते में जब उनकी गाड़ी से पेट्रल खतम होता है तो वह एक जंगल में रुक जाते हैं वहीं पर एक कंटीनर भी बड़ा होता है जो किसी ट्रॉली जैसा देख रहा था यह लोग उसके अंदर जाते हैं तो वहां पर किसी के टेट बोड़ी पड़ी होती है लेकिन अब इसके इलावा इनके बास कोई चारा भी तो ना था उनको रात इसी में रुकना पड़ता है यहां पर लेजी बड़ का फांटी करती है उसका जखम ठीक करती है अब वो बड़ बड़ से कहता है कि अगर लीजी या तो महोरा दोस भागने की कोशिश करें तो मुझे फॉरन से बताना लेकिन जैसे ही रात होती है लीजी मौका देखके तुभारा से बागने लगती है लेकिन बड़ बड़ यह देख लीता है उसे कहता है कि मैने तुम्हे मना किया था ना और इसी के साथ उसके साथ जब्रदस्ति किर्ने की कोशिश करताया लेकित महाँपर आ जाता है bud का ऊष्छा दोस्त वो इपर पिर से लिजी का protect कर लेता है वो bad boy जाता है सीधा बट के पास और उससे काफी बोलता है कि मैंने तुम्हें कहा था ना इंपर नजर रखने के लिए तुम अंदे हुए वे थे तुम कहा थे बट को यह सब सुनके बिल्कुल पी अच्छा नहीं लग रहा था पीछे से लिसी और बट का वही अच्छा दोस्त अकेले होते हैं तो वो कहते हैं कि अच्छा मुका है भागने के लिए लेकिन एक दम बट का दोस्त कहता है कि वो जैसा भी है मेरा दोस्त है मैं उसे छोड़ कर नहीं जा सकता तो वो बट को डूरने लगता है दोस्टी तरफ हम देखते हैं कि उस बैट बॉय की दोस्ट को पुलिस पकड़ लेती है यानि वही शेरिफ और उसे टॉर्चर किया जाता है वो कहता है कि मुझे बताओ तुम्हारा दोस्ट कहां गया तो वो कहती है मुझे खुद नहीं बता तुम तो पागल हो गई हो क्योंकि तुम्हारी बेटी चुमर चुकी है इसलिए अब तुम हमें भी टॉर्चर करोगे ये सुनकर शेरिफ को बहुत गुसाता है और वो उसके सर में शूट करके उसे मार देता है लिसी और बट का दोस्ट भी देख रहे होते हैं तो वो कहते हैं कि हमें इन से दूर ही रहना चाहिए वरना ही हमें भी शूट करतेंगे पुलिस जानती थी कि बागी सब लोग भी कहीं न कहीं यहीं पर ही मजूद हैं तो वो अपने डॉक्स को उनको सुनने के लिए पीछे लगा देती है अब डॉक्स के अवास उनके इन तीनों को यानी बट, लिसी और बट के दोस्को पता चल जाता है कि पुलिस उन्हें डून रही है तो वो भागने लगते हैं और भागते बागते उन्हें एक काउ दिखाई देती है जो कई तिन की मरी हुई थी और अब उसका सिर्फ स्केलिटन और स्केन ही रह गई थी वो तीनों उसके नीचे चुप जाते हैं जिसकी वज़ा से टॉक्स को उनकी इंसानी स्मेल नहीं आती और जब उन्हें कोई नहीं देखता तो पुलिस भी वहाँ से चली जाती है शेरिफ को कॉल करने लगता है कि तभी बट उनके पीछेपीचे जाता है और उस पुलीस ऑफिसर का गला दुपाने लगता है लेकिन वो पुलीस ऑफिसर बट के सर में शूट कर जेता है जिससे उसकी डेत हो जाती है जब बर्ट का फ्रेंड ये देखता है तो उसे बहुत गुसाता है और वो पुलिस ओफिसर पर अटैक करने लगता है जिसकी वजह से उस पुलिस ओफिसर की भी वही डेट हो जाती है लेंसी ये देखके काफी परेशान हो जाती है और वो सोचती है कि इस सारे कि सारे पागल थे मैं कहाँ पस कई वो वहां से कार लेके भागने लगती है उसने बड़ के दोस्ट को भी offer नहीं किया था कि साथ आ जाओ लेकिन बर्ट का दोस्त भागता उस कार में बैठ जाता है और लिजी से कहता है कि तुम दोके बाज हो मैंने तुम्हें अच्छा समझा था लेकिन तुम बाक्षियों जैसे ही निकली और तुम्हारी ही वज़ा से बर्ट की भी डेट होई बर्ट के दोस्त की हालत खराब होने लगती है पीछे से हम देखते हैं कि शेरिफ में इनके पीछे होता है और इन पर काफी ज़दा फाइरिंग कर रहा होता है अब शेरिफ के निशाने एतने बक्ये थे कि एक बिलिट लगती है बर्ट के दोस्त के मूमे जिससे उसका मुझ काफी खराब और डिस्फिकर हो जाता है और एक कुली लगती है लिसी के हाग में जिससे उसकी काड़ी का बैलन्स खराब हो जाता है और वो काई में गिर जाते हैं अब लिसी बहुश हो जाती है लेकिन जब उसकी आंग खुलती है वो देखती है कि वो शेरिफ की गाड़ी में है वो रेडियो से कई जगा कॉंटेक्ट करने की कोशिश करती है अपनी लोकेशन बताने का ट्राय करती है लेकिन तभी शेरिफ वहाँ पर आ जाता है और उसे कहीं और ले जाता है ये पता है कौन सी जगा थी? सेम वही जगा जहां पर शेरिफ की बेटी को मारा गया और वहीं पर उसने बट के दोस्ट को भी हैंड किया हुआ था शेरिफ बताता है कि जेट कोई और नहीं बलके यही लड़का था जो कि बट का दोस्ट था जेट की मॉम को भी इस बात की खबर हो जाती है जो कि शेरिफ के पुलीस ओफिसर नहीं उसे दी थी और वो वहाँ पर चेंस हो लिये पहुंचती है कि वो जेट को याद करवाना चाहती थी कि ये वही गिफ्ट है जो हमने तुमें बर्ट ले पर दिया लेकिन शेरिफ उसमें रटायक करने लगता है लेकिन किसी ना किसी तरह वो जेट को वहाँ से अजाद करके अपने घर ले आती है उसका फेस ठीट करती है और उसके फेस पर कुछ मैंडिजिस लगाती है वो लोग शेरिफ को और लेसी को भी अपने साथ लियाए थे और जब उन दोनों को होश आता है तो वो वहाँ से भागने की ट्राय करते है लेकिन जेट की मौम उन दोनों को पकड़ लेती है वो वहाँ पर जेट को बिलाती है और उसे चेंसो देते हुए कहती है कि ये लो आज वो वक्त आ गया कि तुम अपनी चेंसों का इस्तमाल कर सको जिस जिस ने तुमें टॉर्शर किया उससे अपना बदला लो जेट भी सब चीसों से काफी तंगा चुका था इसलिए वो अपनी चेंसों उठाता है और सीधा शेरिफ की चेस्ट में दे मारता है और यहाँ पर वो काफी पेंफुल तरीके से मारा जाता है लिज्जी वहाँ से तरके भागने लगती है लेकिन जेट की मौन अपने तीनों बेटों को अटर दीती है कि इसका पीछा करो लिज्जी भाग दी जा रही थी लेकिन भागते भागते उसका पाउं एक ट्रैप में बस जाता है और वो गिर जाती है बिचारी लिज्जी जेट से कहती है कि तुम एक अच्छे इंसान हो याद करो तुम्हारी मौम तुम्हें बुरा बनाना चाहती है प्लीज मुझे मत मारो लेकिन जेट जो कि अब काफी बुरा बन चुका था वो मेंटली इल हो चुका था वो लिज्जी की एक नहीं सुनता और उसकी गर्दन उसके जिसम से इलहता कर देता है उसी चेंसों से और वहाँ पे जिन लोगों की डेट होई वो फैमली उनके पीसेस किर देती है और अपने अनिमल्स को खिला देती है और फिर हम ये देखते हैं कि चेट लीजी के फेस से उसकी सारी स्केन उतार कर एक फेस मास्क बनाता है जिसी अब लेटर फेस का नाम देता है और उसे पने फेस पर लगा लेता है और यहीं पर ये मूवी एंट हो जाती है थैंक यू फॉर वाचेंग